तो दोस्तों, प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के भारत दौरा काफी महत्वपूर्ण है। रिपोर्ट में जहां पे बताया जा रहा है कि प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के भारत के दौरे के दरमियान दोनों देशों के बीच में कई सारे मुद्दों को लेकर चर्चा होगा, जिनमें defence, trade, science and technology के साथ साथ इन्वेस्टमेंट के सेक्टर को भी चर्चा किया जाएगा। तो वहीं पे प्रेसिडेंट पुतिन के दौरे के दरमियान भारत को रशिया से एस फोर हंड्रेड जैसे हथियार भी मिल सकता है और संभावित AK-203 assault राइफलों को लेकर दोनों देशों के बीच में कोई समझौता भी हो सकता है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के भारत के दौरे से पहले Defence Ministry के द्वारा पांच हजार करोड़ रुपए के AK-203 assault राइफलों को लेकर क्लियरेंस दिया गया। असल में president Vladimir Putin next month मतलब दिसंबर महीने में भारत के दौरे पे आ रहे हैं और इससे पहले मतलब मंगलवार के दिन Defence Ministry की तरफ से पांच हजार करोड़ रुपए के AK-203 assault rifle मतलब साढ़े सात लाख असॉल्ट राइफलों को Amethi factory में निर्माण करने को लेकर अप्रूवल दे चुका है। दोस्तों, ये जो AK-203 assault rifle है, इसके डील भारत और इंडिया के बीच में कुछ सालों से चर्चा में था और पेंडिंग पड़ा हुआ था। बेसिकली कुछ मुद्दों को लेकर दोनों देश सहमत नहीं थे और सहमति भरने के बाद असॉल्ट राइफल के डील को अप्रूव किया गया। टोटल डील के तहत भारत के द्वारा करीबन साढ़े सात लाख असॉल्ट राइफलों को इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के लिए खरीदा जाना है, जिनमें पहले सत्तर हजार राइफल डायरेक्टली रशिया से बन के भारत को मिलेगा, जबकि बाकी के राइफल भारत में ही Amethi factory में आर्म फोर्सेस के लिए बनाया जाएगा। और बताया जा रहा है कि राइफलों के प्रोडक्शन शुरू होने के बत्तीस महीने के बाद से आर्म फोर्सेस को इन राइफलों को डिलीवरी शुरू किया जाएगा। दोस्तों, इन राइफलों को अगर देखा जाए तो इसे AK-100 family के AK-200 variant के राइफल कहा जाता है। बेसिकली ये आइकॉनिक क्लाश्निकोव मतलब AK-47 series के ही राइफल के अपग्रेडेड वर्जन है और इसे ordnance factory board, Kalashnikov concern और रोसोबोरोनएक्सपोर्ट के द्वारा ज्वाइंटली बनाया हुआ ज्वाइंट वेंचर के तहत भारत में निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि ये जो AK-203 assault rifle के सीरीज है, ये असल में seven point six two by thirty nine millimetre के राइफल के वेरिएंट है। फिलहाल राइफल के स्पेसिफिकेशन को अगर देखा जाए तो इसमें seven point six two millimetre by thirty nine calibre के एमुनेशन का इस्तेमाल होगा और इसका वजन मतलब बिना मैगजीन का इसका वजन करीबन तीन किलो आठ सौ ग्राम होगा। राइफल के स्टॉक के साथ लंबाई करीबन आठ सौ अस्सी से लेके नौ सौ चालीस मिलीमीटर तक होगा, जबकि फोल्ड के साथ लंबाई करीबन सात सौ पांच मिलीमीटर होगा, जबकि इसके बैरल का लेंथ करीबन चार सौ पंद्रह मिलीमीटर तक हो सकता है। ये एक गैस ऑपरेटेड रिकॉइलिंग बोल्ट वाला ऐसा राइफल होगा जिसका rate of fire seven hundred round per minute होगा और इसका मजल वेलोसिटी करीबन सात सौ पंद्रह मीटर पर सेकंड होगा। रिपोर्ट के मुताबिक इसके इफेक्टिव रेंज पाँच सौ से आठ सौ मीटर या फिर कहे तो पाँच सौ पचास से लेकर आठ सौ सत्तर यार्ड तक होगा और ये सब कुछ डिपेंड करता है इसमें इस्तेमाल होने वाले साइट और एडजस्टमेंट सिस्टम। जबकि इसमें मैगजीन के रूप में तीस राउंड के बॉक्स मैगजीन का इस्तेमाल होगा और साइट के रूप में आयरन साइट या फिर अलग अलग ऑप्टिक्स के पिकाटिनी रेल का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, राइफलों को निर्माण करने के लिए जो ज्वाइंट वेंचर का तैयारी किया गया उसमें ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड मतलब भारत का शेयर करीबन पचास पॉइंट फाइव परसेंट, जबकि कलाश्निकोव का शेयर करीबन 42 परसेंट है, जबकि रशिया के रोसावरन एक्सपोर्ट का शेयर करीबन साढ़े सात परसेंट है। इवन दोस्तों रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि इनका इस्तेमाल करके भारत में इस्तेमाल होने वाले L one A one self loading rifle और defence research and development organisation की तरफ से डेवलप किया हुआ इंसास जैसे राइफलों को रिप्लेस किया जाएगा। राइफलों के प्रोडक्शन को लेकर भी बताया जा रहा है कि कम से कम ऐसे जो साढ़े सात लाख राइफल भारत निर्माण करेगा वो दस साल तक निर्माण होगा और सालाना पचहत्तर हजार के रेट में इन राइफलों को निर्माण किया जाएगा। और दोस्तों इन फैमिली के अगर अन्य राइफलों को देखे जाए तो रशिया में इसके जो वेरिएंट का इस्तेमाल होता है उसे ए के ट्वेल्व सीरीज के या फिर ए के वन जीरो सीरीज के असॉल्ट राइफल भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।